गुड इवनिंग मित्रों, आप सभी का आज की क्लास में बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। आप सभी आज इस क्लास के साथ जुड़े हैं तो आज अपन क्लास में बात करेंगे पशु परिसर भर्ती 2024 से संबंधित जो अपना गणित का पाठ्यक्रम है उनके बारे में अपने डिस्कस किया था। और मैंने आपके सामने कहा भी था कि सबसे पहले हम पढ़ेंगे संख्या पद्धति और उसके बाद में चैप्टर वाइज हम आगे बढ़ेंगे। तो सभी का शून्य से शिखर तक की क्लास में स्वागत है। देखो, शून्य से शिखर तक की बात करें तो इसका मतलब है कि हम जीरो लेवल से शुरू करेंगे और हाई लेवल तक सारे कंसेप्ट और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। साथियों, यह गारंटी बैच है। इस गारंटी बैच के अंदर अपन एक एक पॉइंट को ध्यान में रख करके आगे बढ़ेंगे। और इस क्लास के अंदर मैंने आपसे पहले कहा था कि जब हम क्लास शुरू करेंगे तो सबसे पहले हम उसके बारे में पढ़ेंगे बेसिक इन्फॉर्मेशन। बेसिक इन्फॉर्मेशन पढ़ने के बाद में यानी कि सामान्य क्या परिचय होता है उसके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद हम शुरू करेंगे उन सामान्य परिचय पर आधारित क्वेश्चन। और जब हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा तब आपको प्रैक्टिस सेट के रूप में कुछ क्वेश्चन की पीडीएफ है जो आपको दी जाएगी। और इस क्लास की भी पीडीएफ आपको 48 घंटों के बाद में हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगी। अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हैं तो उसका लिंक भी इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मैंने पिनअप कर रखा है, वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। देखिए साथियों, बात छोटी न है, बात बहुत बड़ी है कि संख्या पद्धति एक ऐसा चैप्टर है जिसमें जितना पढ़ा जाए काफ़ी कम होता है। फिर भी हम ये ध्यान रखेंगे। मैं यहाँ पर आपके सामने क्लास लेकर के आया हूँ। मैंने इस क्लास के अंदर उन विद्यार्थियों के लिए क्लास तैयार की है जिन्होंने गणित कई महीनों से या कई साल से पढ़ना छोड़ दिया था, क्योंकि काफ़ी बहनें और भैया है जो कि अभी पशु परिसर की तैयारी कर रहे हैं, जिन्हें गणित के अंदर काफ़ी सारा भय लगता है, तो उनको भी इस क्लास के दौरान भय दूर हो जाएगा। ऐसे ही कंसेप्ट के वीडियो अपन धीरे धीरे चलाएंगे। तो आपसे एक छोटा सा सहयोग यही है कि अगर आप चाहें तो अपने इस क्लास के लिंक को उन दोस्तों तक पहुंचा दीजिए जो भी पशु परिसर की तैयारी कर रहा है। बाकी आपसे हमें किसी प्रकार से कोई भी यहाँ पर प्रमोट या किसी प्रकार का बिजनेस हमें नहीं करना है। हम सिर्फ आपकी सेवा कर रहे हैं और उस सेवा के नाते आपसे क्लास शुरू करने जा रहे हैं। चलिए तो शुरू करते हैं आज की क्लास। और आज की क्लास के अंदर बात करेंगे अपन संख्या पद्धति के बारे में। तो देखो, संख्या पद्धति के बारे में बात करें तो सबसे पहले हमें संख्या पद्धति की परिभाषा समझनी है कि वह पद्धति जिसमें विभिन्न संख्याओं और उनके गुणन का अध्ययन किया जाता है उसे संख्या पद्धति कहते हैं। यानी कि गणित की वह शाखा या वह अध्ययन जिसमें संख्याओं और उसके गुणों से संबंधित अध्ययन करते हैं कि कौन सी संख्या के क्या गुण हैं, उस उसे हम संख्या पद्धति कहते हैं।
संख्या पद्धति की बात करें तो किसी भौतिक राशि के परिणामों का जो बोध करा, कराने के लिए जिस पद्धति का हम प्रयोग करते हैं उस पद्धति को हम संख्या पद्धति कहते हैं। यानी कि हमारे पास में कई सारे परिणाम होते हैं, उनका बोध कराने के लिए जिन संख्याओं का प्रयोग करते हैं वही संख्या पद्धति है। बात करते हैं कि संख्या पद्धति को उनके गुणों के अनुसार कई भागों में बांटते हैं, जिसमें से हम सबसे पहले पढ़ते हैं प्राकृतिक संख्या। सबसे पहला हेडिंग लगाएं आप, प्राकृतिक संख्या। इनकी प्राकृतिक संख्या किसे कहते हैं? इंग्लिश में कहते हैं साथियों इसे नेचुरल नंबर। बिल्कुल कोई बंधु इंग्लिश मीडियम से है तो उनको भी समझ में आ जाएगा। नेचुरल नंबर इनकी प्राकृतिक संख्या। देखिए ये बातें आप सभी को पता है, मुझे पता है कि काफ़ी विद्यार्थी इसके बारे में जानते भी हैं, लेकिन जो भाई बंधु काफ़ी महीनों से गणित से दूर थे उनके लिए ये शून्य से शिखर का सफ़र है, तो इसमें अपन एक एक बात करेंगे। तो प्राकृतिक संख्याओं की बात करें तो ऐसी संख्याएं जो वस्तुओं को गिनने के काम आती है उन्हें प्राकृतिक संख्या कहते हैं। प्राकृतिक संख्याओं को एन से दर्शाते हैं, इनकी कैपिटल एन लिख करके इसको प्रदर्शित करते हैं। लेकिन विशेष साथियों ध्यान रखें, जीरो प्राकृतिक संख्या नहीं है। जीरो है जो प्राकृतिक संख्या नहीं है। तो आपकी क्वेश्चन आ सकता है कि निम्न में से कौन सी प्राकृतिक संख्या नहीं है, तो यहाँ ध्यान रखना है शून्य है जो प्राकृतिक संख्या नहीं है। इसका एग्जाम्पल की बात करें तो प्राकृतिक संख्या कहाँ शुरू होगी, तो एक दो तीन चार पाँच डैश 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 अनंत तक। तो अपन बता सकते हैं कि ऐसी संख्या जो एक से शुरू होकर अनंत तक चलती है, इनकी सभी की सभी धनात्मक होती है, प्लस की होती है या माइनस की संख्या प्राकृतिक संख्या नहीं होगी। तो आपको प्राकृतिक संख्या के बारे में बात करें तो आपने समझ लिया होगा कि ऐसी संख्याएं जो एक से शुरू होकर अनंत तक जाती है और जो गिनने में काम गिनने में काम आती है उन्हें प्राकृतिक संख्या कहते हैं। बिल्कुल जीरो प्राकृतिक संख्या नहीं है, शून्य प्राकृतिक संख्या नहीं है। चलिए, तो आपने प्राकृतिक संख्या के बारे में समझा। स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप इस स्लाइड का ले सकते हैं। और एक आपसे छोटी सी गुजारिश करेंगे कि आप पढ़ना चाहते हैं तो साथ साथ में इस प्रकार के नोट्स हैं जो अपनी कॉपी में बनाएं, ताकि जब अपन चैप्टर खत्म हो जाएगा तो आपके सामने ऐसी स्टडी मटेरियल तैयार हो जाएगा जो काफ़ी समय से आप इंतज़ार कर रहे थे। नेक्स्ट बात करें, देखिए साथियों अगली संख्या के बारे में, तो प्राकृतिक संख्या के बाद में अपन पढ़ते हैं पूर्ण संख्या, जिसे इंग्लिश में कहते हैं होल नंबर। जी हाँ, ये कौन सी संख्या होती है? यदि प्राकृतिक संख्या में जीरो को शामिल कर लिया जाए तो वे संख्याएं प्राप्त होती है, उन संख्याओं को हम पूर्ण संख्या कहते हैं। पूर्ण संख्या को अंग्रेजी में डब्लू से प्रकट करते हैं। यानी कि साथियों जो प्राकृतिक संख्या आपने पढ़ी है एक दो तीन चार से लेकर के अनंत तक की, अगर हम उन्हीं संख्याओं के साथ जीरो को भी काउंट करना शुरू कर दें तो वो संख्याएं कहलाएगी पूर्ण संख्या।
तो आपको पूछे कि जीरो कैसी संख्या है, तो जीरो पूर्ण संख्या है, लेकिन जीरो प्राकृतिक संख्या नहीं है। फिर ध्यान रखें कि सभी पूर्ण संख्याएं धनात्मक पूर्णांक, परिमेय एवं वास्तविक होती है। ये लाइन आपको साथियों स्पेशल रूप से समझनी है कि जो सभी पूर्ण संख्याएं होती है वो धनात्मक पूर्णांक होती है, परिमेय होती है एवं वास्तविक होती है। आपको इस लाइन का अर्थ समझाना बात समझाऊं तो मैं ये कह सकता हूं कि जो पूर्ण संख्याएं हैं, जो सभी पूर्ण संख्याएं हैं वो पहले तो कैसी होगी, तो धनात्मक पूर्णांक होगी। कैसी संख्या होगी? धनात्मक पूर्णांक होगी। दूसरी कैसी होगी? वो सभी की सभी संख्याएं होगी जो परिमेय होगी। और तीसरी कैसी होगी? तो सभी की सभी संख्याएं वास्तविक होगी। यानी कि जो पूर्ण संख्याएं हैं ये पूर्ण संख्याएं धनात्मक पूर्णांक होगी, धनात्मक पूर्णांक होगी। अभी बात करेंगे पूर्णांक संख्या के बारे में। दूसरा, ये सभी की सभी संख्याएं परिमेय होगी, इसकी भी बात करेंगे, इनकी परिमेय संख्या क्या है। और तीसरा, जो पूर्ण संख्याएं हैं वो सभी की सभी वास्तविक भी है। कैसी है? वास्तविक है। फिर आता है कि सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्याएं है। सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्याएं है, लेकिन सभी पूर्ण संख्याएं प्राकृतिक नहीं है। आई बात समझ में? जो सभी प्राकृतिक संख्याएं है, यानी कि जो नेचुरल नंबर है वो सबके सब पूर्ण है, लेकिन जो सभी के सभी पूर्ण है वो नेचुरल नहीं है। देखिए मैं आपके सामने इस चीज़ को समझाना चाहता हूँ। जैसे अपने बात की नेचुरल नंबर की, तो नेचुरल नंबर में आते हैं एक, दो, तीन, चार, डैश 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 अनंत तक की संख्याएं। और अपन ने बात की पूर्णांक सॉरी पूर्ण संख्या की, तो पूर्ण संख्या में हमने पढ़ा जीरो, एक, दो, तीन, चार, डैश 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 अनंत। अभी अपने जो लाइन पढ़ी है उसमें अपने ये पढ़ा कि सभी की सभी प्राकृतिक संख्याएं जो मैं बता रहा हूं, ये सभी की सभी प्राकृतिक संख्याएं इन पूर्ण संख्या में आ रही है कि नहीं आ रही है। तो आपके सामने देखो सभी की सभी प्राकृतिक संख्याएं यहाँ आ रही है। मतलब जो प्राकृतिक संख्याएं हैं वो पूर्ण में तो सब आ रही है, लेकिन क्या जो सभी पूर्ण संख्याएं हैं वो प्राकृतिक में आ रही है? तो आप कहेंगे सर जी बिल्कुल यहाँ पर सभी की सभी नहीं आ रही है, एक जीरो ऐसी संख्या है जो प्राकृतिक नहीं है। तो आपको यहाँ से लाइन समझ में आ गई कि सभी प्राकृतिक संख्याएं, सभी प्राकृतिक संख्याएं है वो पूर्ण संख्याएं है, लेकिन सभी पूर्ण संख्याएं है वो प्राकृतिक नहीं है। ठीक है, चलिए अपन आगे बात करते हैं अगले कंसेप्ट के बारे में।
अगला अपना संख्याओं के बारे में बात करें तो है पूर्णांक संख्या, इंटीजर नंबर कहते हैं इसको इंग्लिश में। तो पूर्णांक संख्याएं क्या होती है? तो देखिए, सभी की सभी प्राकृतिक संख्याएं शून्य तथा ऋणात्मक संख्याओं के समूह को पूर्णांक संख्या कहते हैं। इसे जेड से प्रकट करते हैं। देखो साथियों, बात करें तो यहाँ पर पहले तो कह रखा है जो प्राकृतिक संख्याएं पूरी की पूरी, यानी कि जो नेचुरल नंबर है वो सभी के सभी, जो जीरो है वो, और जो नेगेटिव नंबर होते हैं, जो ऋणात्मक संख्याएं होती है वो, इन तीनों का जो समूह होगा उसे अपन क्या कहेंगे? उसे अपन कहेंगे पूर्णांक संख्या। जैसे एग्जाम्पल देखो, अनंत से लेकर के है माइनस का तीन, माइनस का चार, माइनस का दो, माइनस का एक, जीरो, एक, दो, तीन, चार, डैश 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 अनंत तक। यानी कि एक तरह से देखा जाए तो सिंपल भाषा में बताना चाहता हूं मैं आपसे कि पूर्णांक संख्याएं किसे कहेंगे, तो अपन कह सकते हैं कि प्लस व माइनस की जो सभी संख्याएं हैं, प्लस और माइनस की जो भी संख्याएं हैं वो सारी की सारी कैसी है? पूर्णांक संख्या है, जिसमें कोई संख्या बटे में नहीं है और ना ही कोई दशमलव में है, सिर्फ और सिर्फ पूर्णांक संख्या है, इनकी अंक है। जैसे एग्जाम्पल दिया रखा है ऊपर, अनंत से लेकर एक दो तीन चार प्लस के, एक दो तीन चार माइनस के, दोनों तरफ इसको बढ़ाते जाएं तो जो संख्याएं आएगी वो सारी की सारी पूर्णांक होगी। अगर आपको क्लास समझ में आ रही है तो एक बार थंबनेल जरूर करें, लाइक ज़रूर करें, ताकि मुझे पता चले कि आपको क्लास कैसी लग रही है। कमेंट में बता सकते हैं आप साथ साथ। चलिए इसके बाद बात करते हैं पूर्णांक के बाद में अपन ने पढ़ा वास्तविक संख्या के बारे में। वास्तविक संख्या को कहते हैं मित्रों रियल नंबर, इंग्लिश में कहते हैं इसको रियल नंबर। वास्तविक संख्या क्या होती है? तो दशमलव की संख्या होगी, भिन्न संख्या होगी, ऋणात्मक संख्या यानी कि माइनस की संख्या होगी, धनात्मक यानी कि प्लस की संख्या होगी, वर्गमूल वाली संख्याएं होगी, मिश्र संख्या होगी। इन सभी संख्याओं को अपन वास्तविक संख्या कहते हैं। यानी कि चाहे वो धनात्मक हो, चाहे वो ऋणात्मक हो, चाहे शून्य हो, चाहे दशमलव हो, चाहे बटे में हो, इनकी भिन्न संख्या मतलब बटे में हो, वर्गमूल हो, कोई भी संख्या होगी वो सारी की सारी वास्तविक संख्याएं होगी। तो संख्या के अंदर मेन देखे जाए तो सबसे बड़ी संख्या की बात करें, अपनी भाषा में मोटी संख्या की बात करें तो बड़ी संख्या होती है वास्तविक। वास्तविक संख्याओं के भाग होते हैं जिसमें परिमेय, अपरिमेय, पूर्णांक, पूर्ण सब कुछ आता है। तो एक तो एक तरह से देखा जाए तो रियल नंबर में आपको परिभाषा वैसे ध्यान रखना है कि अपने को समझ में आ जाए कि रियल नंबर होता क्या है। बाकी एग्जाम में परिभाषाएं कम पूछते हैं, लेकिन इसके बेस पर क्वेश्चन बनेंगे, जब हम सॉल्व करेंगे तब आपको लगेगा कि वास्तव में बहुत कुछ है।
एक साथियों आती है अवास्तविक संख्या। अवास्तविक संख्या का मतलब होता है, जैसे मैंने लिखा कि माइनस का एक बटा जीरो। अब आप इसको हल करेंगे तो आपको इसको आंसर आप क्या बताएंगे, यानी कि माइनस एक में जीरो का भाग, ऐसी कोई संख्या इस संसार में नहीं है, अस्तित्व में नहीं है, ये सिर्फ काल्पनिक नंबर है। कैसे नंबर है, कल्पना कर सकते हैं, इन्हें अपन कहते हैं काल्पनिक नंबर, काल्पनिक संख्या कहते हैं। तो सभी की सभी संख्याएं काल्पनिक संख्याएं होती है, उन्हें अवास्तविक कहते हैं। जैसे अपने कह दिया एक अंडर रूट के अंदर माइनस की संख्या है, तो ये कोई संख्या का अस्तित्व नहीं है। माइनस एक हो सकता है, माइनस दो हो सकता है, माइनस पाँच हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो ऐसी संख्याएं जो अंडर रूट में माइनस में हो या जिसके बटे में जीरो हो, वो संख्याएं होती है अवास्तविक संख्या। इसे अपन कहते हैं काल्पनिक नंबर। तो शायद तक मुझे लगता है कि आपने यहाँ तक की बातें हैं वो आराम से सीख ली होगी। देखो क्लास थोड़ी लंबी होती है क्योंकि गणित के अंदर अपन छोटी छोटी बात को समझते हैं तो समय ऑटोमेटिक बढ़ जाता है, लेकिन धैर्य रखें, आराम से समझें, जल्दीबाजी ना करें। जितना ज़्यादा कंसेप्ट क्लियर करेंगे मैथ उतनी आसान होती जाएगी। चलिए आगे बात करते हैं अपन नेक्स्ट संख्याओं के बारे में। तो अगली संख्या आती है अपने पास सम संख्या, जिसे अपन कहते हैं इवन नंबर। क्या कहते हैं? Even number. बिल्कुल ऐसी संख्या जिसमें दो का भाग यानी कि दो से विभाजित होने वाली प्राकृतिक संख्या को सम संख्याएं कहते हैं। सम संख्याओं को अपन ई से दर्शाते हैं, यानी कि जो दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस ऐसे डैश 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 करके अनंत तक जाएंगे, तो जो जिस संख्या में दो का भाग पूरा पूरा जाए, किसका भाग? दो का भाग, दो का भाग पूरा पूरा जाएगा वो संख्या आपकी सम संख्या होगी। और जिस संख्या में दो का भाग पूरा पूरा नहीं जाएगा उस संख्या को हम कहेंगे विषम संख्या, जिसे कहते हैं इंग्लिश में ओड नंबर। क्या कहते हैं? Odd number. तो आपके साथ दोनों बातें समझ में आ गई। अपने पास में कोई संख्या होगी जिसमें दो का भाग पूरा पूरा जा रहा है तो उसे कहेंगे सम संख्या, अगर दो का भाग नहीं जा रहा है तो उसे कहेंगे विषम संख्या। देखो मित्रों, मैं आपके सामने बहुत स्पेशल फैक्ट लेकर के आता हूँ। छोटी छोटी क्लास की बात करेंगे तो देखो यहाँ पर बात करते हैं कि आप कहेंगे सर जी बड़ी संख्या आ गई, दो का भाग कैसे पता करें। तो आपके लिए मैं अगले जो सेशन में बात करूंगा उसमें आपको भाजकता के नियम बताऊंगा। सीधा सीधा संख्या देखते पता चल जाएगा किसमें किसका भाग जाएगा, दो का जाएगा, तीन का जाएगा, चार का जाएगा, किसका जाएगा। तो भाजकता के नियम है वो अपन नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे। यहाँ पर आप एक विशेष ध्यान रखें मित्रों, जीरो कैसी संख्या है, आपको पूछे शून्य है ये कैसी संख्या, सम है या विषम। तो यहाँ देखो विषम संख्याओं को, सॉरी शून्य है, शून्य देखो साथियों, शून्य क्या संख्या है? तो शून्य का यहाँ पर कोई अस्तित्व नहीं है। तो शून्य यहाँ पर, शून्य की संख्या की बात करें तो शून्य सम में लें या विषम में लें, ये आप कमेंट में बताएं मुझे, ठीक है। देखते हैं कितने जनों को पता है। चलो नहीं तो मैं आंसर आपको कमेंट बॉक्स में डालूंगा। और विषम संख्या को अपन ओ से प्रदर्शित करते हैं। किससे प्रदर्शित करते हैं? ओ से प्रदर्शित करते हैं। इसके बाद अपन बात करते हैं भाज्य संख्याओं की। किसकी बात करते हैं? को प्राइम नंबर। देखिए एक आता है भाज्य संख्या, एक आता है अभाज्य संख्या। तो पहले बात करते हैं भाज्य संख्या की। तो भाज्य संख्या का मतलब है कि ऐसी संख्या जिसमें एक या अपने के अलावा किसी अन्य संख्या का भाग जाए। जैसे मैंने आपके सामने लिखा सोलह। अब सोलह में किसका भाग जाता है? एक का भाग जाता है, कि बिल्कुल जाता है। सोलह में किसका भाग जाता है? तो सोलह में दो का भाग भी जाता है। आप कहेंगे हाँ सर बिल्कुल दो का भाग भी जाता है। सोलह में किसका भाग जाता है? तो सोलह में चार का भाग भी जाता है। सोलह में किसका भाग जाता है? तो आठ का भी जाता है। और सोलह में सोलह का भी जाता है। तो जिस संख्या में एक और खुद, ये तो हो गया खुद और ये हो गया एक, एक और खुद के अलावा किसी संख्या का भाग जाए तो वो संख्या कैसी होगी? भाज्य संख्या। यानी कि ऐसी संख्या जिसमें या तो खुद का भाग जाए या एक का भाग जाए या इसके अलावा किसी भी एक और संख्या का भाग जाए। जैसे चार है, छः है, नौ है, इनमें देखो आप खुद का भी जाता है, एक का भी जाता है, और चार में दो का जाता है, छः में तीन का जाता है, नौ में तीन का जाता है, नौ का जाता है। तो ऐसी संख्याएं जिसमें एक तथा खुद के अलावा किसी एक अन्य संख्या का भाग जाए वो होती है भाज्य संख्या। क्या होती है? भाज्य संख्या। चलिए आगे बात करते हैं अपन नेक्स्ट। तो नेक्स्ट आता है अपने पास इसका उल्टा अभाज्य संख्या। इसको कहते हैं इंग्लिश में प्राइम नंबर या कंपो-, कंपोजिटिव नंबर। तो देखो प्राइम नंबर की बात करते हैं, अभाज्य संख्या की बात करते हैं, तो यहाँ पर वे प्राकृतिक संख्या जिसमें केवल एक या अपना खुद का भाग जाए, बाकी किसी का भाग नहीं जाए, उसे अभाज्य संख्या कहते हैं। जैसे देखो दो है तो दो में एक का भाग जाता है और दो में दो का भाग जाता है, तो दो के अंदर एक और दो का भाग जाता है, बाकी किसी का भाग नहीं जाता। जैसे सात देखो, सात में एक का भाग जाता है और सात का भाग जाता है, बाकी किसी का भाग नहीं जाता। तो अभाज्य संख्या की बात करें तो अभाज्य संख्या में मित्रों आप ध्यान रखें कि जिसमें खुद और एक का भाग जाए उसे कहते हैं अभाज्य, यानी कि एक और खुद के अलावा कोई टुकड़ा नहीं कर सके वो संख्या अभाज्य, और एक और खुद के अलावा कोई दूसरी संख्या उसको तोड़ सके वो होती है भाज्य संख्या। तो आपको ध्यान रखना है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या पूछे, सबसे छोटी अभाज्य संख्या, तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या होती है दो। और सबसे छोटी भाज्य संख्या पूछे तो सबसे छोटी भाज्य संख्या होती है वो होती है चार। कितनी होती है? चार। एक संख्या है जो पहला है एक, एक न तो भाज्य है न ही अभाज्य है, ये विशेष ध्यान रखें। एक है ये तो न तो इसे भाज्य कहेंगे और न ही इसे अभाज्य कहेंगे, न तो भाज्य और न ही अभाज्य। मैं बोल रहा हूं, आप लिख सकते हैं। तो सबसे छोटी भाज्य संख्या की बात करें तो दो, सबसे छोटी सॉरी सबसे छोटी अभाज्य दो, सबसे छोटी भाज्य चार, और एक कैसी है तो एक न तो भाज्य न ही अभाज्य। तो यहाँ से देखो क्वेश्चन बनेंगे आगे आपके सामने, जब डिस्कस करेंगे प्रश्नों का तब आपको लगेगा कि वास्तव में हमने जो कंसेप्ट सीखा है वो हमारे लिए बहुत उपयोगी है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं अपन परिमेय संख्या की। किसकी बात करते हैं? परिमेय संख्या की, जिसे इंग्लिश में कहते हैं रेशनल नंबर। बिल्कुल ऐसी संख्या जिसे p बटा q के रूप में लिखा जा सके तथा p व q पूर्णांक संख्या हो और q का मान जीरो नहीं हो, इसका मतलब है कि q का मान जीरो के बराबर नहीं हो, इसे परिमेय संख्या कहते हैं। अब इधर देखना, यहाँ मैंने लिखा p बटा q के रूप में। P बटा q का मतलब है कि ऐसी संख्या जिसको बट्टे के रूप में लिख सकते हैं। पूर्णांक संख्या का मतलब है कि p और q का मान है वो अपने माइनस और प्लस की संख्या कुछ भी हो सकती है। तो जैसे देखो मैंने लिखा p का मान लिखा तीन और q का मान लिखा पाँच। तीन और पाँच पूर्णांक संख्याएं हैं, बटे में है, और इन दोनों का अगर देखें तो इन दोनों का अभिनिष्ट गुणनखंड है, यानी कि एक का भाग जाता है दोनों में, बाकी किसी का भाग नहीं जाता है। सिर्फ एक का भाग जाएगा सेम, बाकी किसी का भाग नहीं जाएगा। तीन और पाँच में एक के अलावा ऐसी कोई संख्या नहीं है जिसका भाग जाए। जैसे ऊपर तीन का जा रहा है तो नीचे तीन का नहीं जाएगा, पाँच में पाँच का जाता है तो तीन का नहीं जाता है। तो कुल मिला के बात की जाए तो ऐसी संख्या होती है परिमेय संख्या। लेकिन साथियों अगर पूछ ले कि तीन बटा जीरो के संख्या है तो ये परिमेय संख्या नहीं है, क्योंकि यहाँ लिखा है स्पष्ट कि क्यू का मान जीरो नहीं होना चाहिए, और यहाँ क्यू का मान जीरो आ गया, ये अपरिभाषित हो गई। ठीक है, इसे अपन कहते हैं काल्पनिक संख्याओं के बारे में अपरिभाषित है, अनंत है इसका उत्तर, तो ये अपन इसको सॉल्व परिमेय संख्या में नहीं करेंगे। तो कुल मिलाकर के बात करें परिमेय संख्या की तो p बटा q के रूप में लिख सकते हैं। P और q पूर्णांक होना चाहिए और q का मान जीरो नहीं होना चाहिए। जैसे एग्जाम्पल लिखें पाँच बटा सात, आठ बटा नौ, चार बटा सात, जीरो खुद परिमेय संख्या है। केवल जीरो लिखेंगे ना तो जीरो कैसे लिख सकते हैं, जीरो बटा एक। और p का मान जीरो हो सकता है, p का मान तो जीरो हो सकता है, लेकिन q का मान जीरो नहीं होना चाहिए। तो जीरो कैसी संख्या है, तो जीरो आपकी है परिमेय संख्या। आगे बात समझ में, यहां से क्वेश्चन बनेगा शून्य कैसी संख्या है, परिमेय या अपरिमेय, तो आपको बताना है परिमेय संख्या। कैसे लिखते हैं, तो लिखते हैं जीरो बटा एक।
चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट संख्याओं के बारे में। अगली संख्या अपनी अपरिमेय संख्या, जिसे कहते हैं अपन in irrational number, irrational number, अपरिमेय संख्या। तो परिमेय संख्याओं को छोड़कर जितनी भी संख्याएं होती है वो अपरिमेय होती है। विशेष देखें साथियों, जिसका वर्गमूल पूरा पूरा नहीं होता हो, जैसे दो का वर्गमूल पूरा नहीं होता है, तीन का वर्गमूल पूरा नहीं होता है, पाँच का वर्गमूल पूरा पूरा ज्ञात नहीं होता है, दशमलव उत्तर आते हैं। तो इसी प्रकार की जैसे माइनस वर्गमूल दो है, माइनस वर्गमूल तीन है, और ये सारी की सारी साथियों संख्याएं हैं, इन्हें अपन कहते हैं अपरिमेय संख्या। एक साथियों ध्यान रखना, ये जो लिखा है पाई, इसे अपन पढ़ते हैं पाई। क्या पढ़ते हैं? पाई। पाई को दर्शाते हैं ऐसे। ये पाई खुद है वो अपरिमेय है, लेकिन जब इस पाई का मान बाईस बटा सात रख देते हैं तो ये परिमेय संख्या है। पाई खुद कैसी है? अपरिमेय, जबकि इसका मान कैसा है? परिमेय। ये विशेष ध्यान रखेंगे। तो पाई निशान लिखा है कि पाई कैसी संख्या है, तो अपरिमेय। पाई का मान बाईस बटा सात ये कैसी संख्या है, तो ये परिमेय संख्या। और पाई का मान बाईस बटे सात होता है, फिक्स है ये वैल्यू, ठीक है। चलिए अगली बात करते हैं वास्तविक संख्याओं की, जिसे अपन कहते हैं, अभी पढ़ा था रियल नंबर, तो यहाँ पर परिभाषा हो जाएगी कि परिमेय तथा अपरिमेय संख्याओं का समुच्चय वास्तविक संख्या कहलाता है। यानी कि परिमेय और अपरिमेय दोनों का मिलान करने पूरी संख्या का जो समूह बनेगा उन्हें अपन वास्तविक संख्या कहेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं। जी हाँ, अब देखो एक आता है दशमलव भिन्न, डेसिमल फ्रैक्शन। दशमलव भिन्न किसे कहते हैं? तो ऐसी भिन्न संख्या जिसका हर दस हो या दस की घात हो। अब देखो साथियों, हर होता क्या है? कोई भी भिन्न संख्या होगी, बटे में संख्या होगी, तो बटे की संख्या में जो ऊपर अंक को लिखा होता है उसे बोलते हैं अपन अंश, और बटे के जो नीचे लिखा होता है अंक उसे बोलते हैं अपन हर। क्या बोलते हैं? हर। अब आपको क्या कह रखा है, ऐसी भिन्न संख्या या ऐसी भिन्न संख्या जिसका बटे में संख्या हो दस या दस का गुणज हो, यानी कि या तो दस हो या दस की घात सौ हो, यानी कि दस हो, सौ हो, हजार हो, जैसे लिखा है यहाँ पर देखो सात बटा दस, ये क्या संख्या है? तो दशमलव भिन्न संख्या है। जैसे लिखा सत्रह बटा सौ, ये क्या संख्या है? तो ये भी दशमलव भिन्न संख्या है। जैसे लिखा ग्यारह बटा हजार, तो ये कैसी संख्या है? ये भी दशमलव भिन्न संख्या है। दस की घात, देखो यहाँ दस है, सौ को लिखते हैं दस की घात दो, और दस की घात दो का मतलब होता है सौ, दस की घात दो का मतलब होता है दस गुणा दस, और दस गुणा दस का मतलब कितना? सौ। यहाँ है हजार, इसका मतलब दस की घात तीन। तो यहाँ परिभाषा आपने पढ़ी कि ऐसी संख्या जिसके बट्टे में जो हर है, हर का मान या तो दस हो या दस की घात हो। तो देखो यहाँ दस है, यहाँ दस की घात दो का रूप है, यहाँ दस की घात तीन का रूप है। तो ऐसी सभी संख्याएं क्या कहलाएगी? दशमलव भिन्न संख्याएं कहलाएगी।
चलिए ये भी समझ में आ गई, ठीक है। अगली बात करते हैं अत्रिभाज्य संख्याएं, प्राइम ट्रिपल नंबर। बिल्कुल ये बहुत इंपॉर्टेंट संख्या के बारे में बात करेंगे अपन। तो ऐसी तीन संख्याएं, ऐसी तीन प्राकृतिक संख्याएं जिनका महत्तम समापवर्त्य एक हो, जिसका एचसीएफ एक हो, इसे अत्रिभाज्य संख्याएं कहते हैं। मतलब कि ऐसी संख्याएं जिसमें एक के अलावा किसी का भाग नहीं जाता हो, ऐसी तीन संख्याएं जिसमें एक के अलावा किसी का भाग नहीं जाता हो। जैसे अपने लिखा आठ, नौ और पच्चीस। अब देखो आपके सामने आठ, नौ और पच्चीस लिखा है, इसमें ऐसी कोई संख्या ढूंढो जो आठ में भी भाग जाए, जिसका नौ में भी भाग जाए और पच्चीस में भी भाग जाए। आप कोई ऐसी संख्या नहीं बता सकते हैं एक के अलावा जिसमें जिसका भाग इन तीनों में जाए, यानी कि ऐसा कोई पहाड़ा है जिसमें आठ भी आए, नौ भी आए और पच्चीस भी आए। ऐसी कोई पहाड़ा हो तो बता दो आप कि सर जी ये एक ऐसा पहाड़ा है जिसमें आठ, नौ और पच्चीस तीनों आते हैं, सिर्फ एक के अंदर आता है, बाकी किसी में नहीं आता है। मतलब इसमें एक का भाग पूरा पूरा जाएगा। ऐसी एक ही संख्या एक से कटती है, ये एक के अलावा किसी से नहीं कट रहा है। अपन दो से आठ काटेंगे तो नौ और पच्चीस नहीं कटेंगे, तीन से नौ काटेंगे तो आठ और पच्चीस नहीं कटेंगे, पाँच से पच्चीस काटेंगे तो आठ नौ को नहीं कटेंगे। कुल मिलाकर के एक के अलावा किसी से नहीं कटता है। ऐसे तीन संख्याओं के जोड़े कहते हैं, उन्हें कहते हैं अत्रिभाज्य संख्याएं। क्या कहते हैं? अत्रिभाज्य संख्याएं। बिल्कुल, चलिए आगे बढ़ते हैं, समझ आ चुका है तो चलें। अब देखो ये कुछ है इंपॉर्टेंट फैक्ट। इंपॉर्टेंट फैक्ट में आपको क्या ध्यान रखना है? पहला ध्यान रखना है कि सौ तक अभाज्य संख्याएं होती कौन कौन सी है, सौ तक कुल कितनी अभाज्य संख्याएं है और कौन कौन सी है। तो देखो मैं बता देता हूं, सौ तक में पहली संख्या अभाज्य दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, तेईस, उनतीस, इकतीस, सैंतीस, इकतालीस, तैंतालीस, सैंतालीस, तिरपन, उनसाठ, इकसठ, सड़सठ, इकहत्तर, तिहत्तर, उन्यासी, तिरासी, उननब्बे, संतानवे। यानी कि ये जो संख्याएं हैं साथियों, ये सारी की सारी ये अभाज्य संख्या है, इनमें खुद और एक के अलावा किसी का भाग नहीं जाता है। तो कुल कितनी संख्याएं हो गई? तो एक से सौ तक अभाज्य संख्या की बात करें तो पच्चीस संख्याएं। कितनी संख्याएं? पच्चीस। ये कुल कितनी संख्याएं बन गई आपके सामने? पच्चीस संख्याएं। तो यह ध्यान रखें कि एक से सौ तक कितनी अभाज्य संख्याएं, तो पच्चीस अभाज्य संख्याएं है। चलो ठीक है, नेक्स्ट है कुछ इंपॉर्टेंट नोट।
पहला नोट मैंने बताया था आपको कि एक कैसी संख्या है, एक न तो भाज्य संख्या है और न ही अभाज्य संख्या, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है? तो दो, दो सबसे छोटी अभाज्य संख्या है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तीसरा है कि दो एकमात्र ऐसी सम संख्या है जो रूढ़ संख्या भी है। अभाज्य संख्या को कहते हैं रूढ़ संख्या। रूढ़ संख्या किसे कहते हैं? तो अभाज्य संख्या जिसे रूढ़ संख्या भी कहते हैं। तो दो एक ऐसी सम संख्या है, सिर्फ और सिर्फ सम संख्याएं होगी ना साथियों, सारी की सारी सम संख्याएं भाज्य होगी, लेकिन दो एक ऐसी सम संख्या है जो अभाज्य है, ये ध्यान रखें। दो के अलावा सभी सम संख्याएं कैसी होगी? वो होगी भाज्य, ठीक है, ये विशेष ध्यान रखें। फिर आता है तीन सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या है। अगर आपको पूछे कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या तो बतानी है दो, सबसे छोटी सम अभाज्य संख्या तो बतानी है दो, लेकिन पूछे सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या तब कितनी होगी? तीन। फिर है कि चार सबसे छोटी भाज्य संख्या है, बिल्कुल अभी मैं बताया था सबसे छोटी भाज्य संख्या कितनी है? चार। फिर पूछे सबसे छोटी भाज्य संख्या विषम, कैसी? विषम, विषम भाज्य संख्या सबसे छोटी कौन सी है? वो है नौ। तो ये आपको कथन है जो विशेष तौर से याद रखने, एक बार इसको अपन स्क्रीनशॉट ले लें, अपनी नोटबुक में इसको लिख लें, ताकि क्वेश्चन जब आएगा तो आप उसको गलत नहीं करें। चलिए आपने पढ़ा समझा, चलें आगे बढ़ें, बिल्कुल बढ़ें। चलो अब देखो कुछ और फैक्ट की बात करते हैं। तो एक से सौ तक कुल अभाज्य संख्या कितनी आ गई? पच्चीस। एक से सौ तक कुल अभाज्य संख्या कितनी आ गई? पच्चीस। अगर आपको पूछे कि एक से पचास तक कितनी होती है तो पंद्रह। एक से पचास तक कुल अभाज्य संख्या कितनी होती है? पंद्रह। अगर आपको पूछे कि एक से पच्चीस तक कुल अभाज्य संख्या कितनी होती है तो होती है नौ, ठीक है। और पूछे कि पच्चीस से पचास तक कुल अभाज्य संख्या कितनी होती है तो होती है छः, और पचास से सौ तक कुल अभाज्य संख्या कितनी होती है तो होती है दस। ये भी कथन है, कुछ सीधे सीधे पूछे जा सकते हैं कि एक से सौ तक अभाज्य संख्या कितनी होगी? पच्चीस। एक से पचास तक पंद्रह, तो शेष कितनी बच बच गई? पचास से सौ में दस बच गई। तो आपको ये सीधे सीधे याद रखने हैं कि एक से लेकर के सौ तक अभाज्य संख्या की बात करें तो कुल पच्चीस, एक से पचास की बात करेंगे तो कुल अभाज्य संख्या पंद्रह होगी, एक से पच्चीस तक की बात करेंगे तो कुल अभाज्य संख्या नौ होगी, पच्चीस और पचास के बीच में पूछे कितनी संख्याएं अभाज्य तो छः, और पचास और सौ के बीच में दस। ये थे कुछ फैक्ट। अब देखो अपने पास में संख्या पढ़ते हैं तो अंक अंक की बात करते हैं। पहले आते हैं अंक।
तो अंक होते कितने कुल? तो कुल अंक होते हैं दस। कितने अंक होते हैं? दस। अंकों की संख्या दस होती है, ये लिखा हुआ है। आगे बात समझ में? कौन कौन से दस अंक होते हैं? तो पहला अंक जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। ये जो है इसे अपन कहते हैं अंक, और इनकी संख्या कितनी है कुल? दस। तो जीरो से नौ तक होते हैं, इसे अपन कहते हैं अंक। और अंकों के मेल से बनती है संख्या। अंकों को जब मिला लेते हैं तो क्या बन जाती है? संख्या। एक से शुरू होती है संख्या और अनंत तक जाती है। संख्या होती कितनी है? तो अनंत होती है, कोई फिक्स नहीं है। एक से शुरू होती है, अनंत तक चलती है संख्याएं। ठीक है, अगर आपको पूछे कि एक अंक की संख्या कितनी, तो एक अंक की संख्या होती है नौ। अगर आपको पूछे कि दो अंकों की संख्या कितनी, तो दो अंकों की संख्या होती है नब्बे। अगर आपको पूछे तीन अंकों की संख्याएं कितनी होती है, तो तीन अंकों की संख्याएं होती है नौ सौ। अगर आपको पूछे कुल चार अंकों की संख्या कितनी होती है, तो चार अंकों की संख्या होती है नौ हजार। आगे बात समझ में, एक अंक की संख्याएं नौ, दो अंकों की संख्याएं नब्बे, तीन अंकों की कुल संख्याएं नौ सौ, चार अंकों की कुल संख्याएं नौ हजार। ठीक है, आगे बात समझ में, आगे बात करेंगे, काफी सारा डिस्कस करेंगे संख्या पद्धति में, आपको जीरो से हीरो बना देंगे बिल्कुल, जी हाँ। चलें आगे बढ़ते हैं। कुछ आपको और बातें ध्यान रखनी है, जैसे पूछे एक से सौ तक की संख्याओं में शून्य के अंक कितने होते हैं, यानी कि अपन एक से लेकर के जब सौ तक गिनती लिखते हैं तो कुल कितने शून्य आते हैं, तो कुल शून्य आते हैं ग्यारह। कितने शून्य आते हैं? ग्यारह। ग्यारह जीरो आते हैं। अपन एक से लेकर सौ तक की संख्या लिखते हैं तो उसमें एक कितनी बार आता है? एक से लेकर के सौ तक संख्या लिखें, एक कितनी बार आता है? तो एक आता है इक्कीस बार। कितनी बार आता है? इक्कीस बार। अपन कहते हैं कि एक से लेकर के सौ तक की संख्या लिखें तो दो कितनी बार आता है, तीन कितनी बार आता है, चार कितनी बार आता है, पांच कितनी बार आता है, छह कितनी बार आता है, सात कितनी बार आता है, आठ कितनी बार आता है, नौ कितनी बार आता है। तो दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये जो सभी है ये बीस बीस बार आते हैं। कितनी कितनी बार आते हैं? बीस बीस बार। एक से सौ तक की गिनती में दो कितनी बार? बीस बार, तीन बीस बार, चार बीस बार, पाँच बीस बार, छः बीस बार, सात बीस बार, आठ बीस बार और नौ भी बीस बार आते हैं। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया, जीरो कितनी बार आते हैं? ग्यारह बार। एक कितनी बार आता है? इक्कीस बार। और ये कितनी बार आते हैं? दो से लेकर नौ तक बीस बार। अब आपको पूछे कि एक से लेकर के सौ तक की गिनती में कुल अंक कितने होते हैं, तो कुल अंक होते हैं एक सौ बानवे। कितने अंक होते हैं? एक सौ बानवे। एक से लेकर के सौ तक की संख्या में अंकों की संख्या कितनी होगी? तो एक सौ बानवे होगी। आगे बात समझ में? बिल्कुल। फिर पूछे कि एक से लेकर के सौ तक दहाई अंक कितने होते हैं, तो दहाई अंक यानी कि सौ।
एक से लेकर सौ तक में इकाई अंक कितने होते हैं? इकाई अंक होते हैं इक्यानवे। और एक से लेकर सौ तक में सैकड़ा अंक कितने होते हैं? तो सैकड़ा का अंक होता है एक। तो कुल अंक कितने हो गए? सौ प्लस इक्यानवे प्लस एक, कुल अंक हो गए एक सौ बारानवे। कितने अंक हो गए? एक सौ बारानवे। अब देखो दाही इकाई की क्या बात है। जैसे मैंने आपके सामने संख्या लिखी नौ जीरो पाँच छः सात, तो ये जो साथियों संख्या सात है इसे अपन कहते हैं इकाई अंक। इकाई के बाद में सेकंड नंबर जो अंक आता है उसे कहते हैं दहाई का अंक। इसके बाद में जो तीसरा स्थान होता है इसे सैकड़ा का अंक। चौथे स्थान पे जो अंक आता है इसे कहते हैं हजार का अंक। और पांचवें स्थान पे जो अंक आता है इसे कहते हैं दस हजार का अंक। ऐसा भी अपन अगली क्लास में डिस्कस करेंगे कि अंकों को कैसे पढ़ते हैं, स्थानीय मान क्या होता है, जातीय मान क्या होता है, सारी बातें करेंगे कि काफ़ी सारे कंसेप्ट है उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो अगली क्लास के अंदर में आपको इससे नेक्स्ट पार्ट रहेगा जिसमें भाजकता के नियम पढ़ेंगे, साथ ही साथ स्थानीय मान, जातीय मान, संख्या कैसे बनती है, संख्याओं को अंक बदलना कैसे संभव होता है, क्या क्या तरीके तरीके हैं जो हमें संख्या के बारे में ज्ञान कराते हैं, काफ़ी डिस्कस करेंगे। तो अभी क्लास को देते हैं विराम, आगे की क्लास देखेंगे, तब तक आप इस क्लास को रिवाइज करें। और एक गुजारिश करेंगे आपसे कि साथ साथ में क्लास देखने के बाद में पीडीएफ का इंतज़ार नहीं करें। मित्रों, कभी कभार पीडीएफ क्रैश हो जाती है, तो आप लिखने का प्रयास ज़रूर करें, अपने नोट्स बनाएं और जब क्लास का चैप्टर ख़त्म हो जाएगा पूरा, आप खुद देख लेना, आपको खुद को विश्वास होगा कि मैथ के अंदर मैंने जो कंसेप्ट बताए हैं वो कितने आपके लिए लाभदायक होंगे। और पशु परीक्षक की भर्ती है, ये टेंथ पास की है, तो इसमें क्वेश्चन के स्तर बिल्कुल आसान रहेंगे, छोटे लेवल के क्वेश्चन होंगे लेकिन चकमा जरूर देंगे, तो विशेष ध्यान रखें। अभी चलते हैं, राम राम, जय हिंद।